मान सहित विश्पिय के शंबु भै जग्दीश बिना मान अम्रित पिये राहु कटाय शीश भगवान शिफ की लीला ही तो है जहां सभी देवी देवताओं के स्वरूप की पूजा की जाती है तो वही निर्विकार, निराकार और ओमकार स्वरूप महादेव का लिंग रूप में पूजा होती है लेकिन ये शिफ लीला यहीं समाप्त नहीं होती भारत में कई शिफलिंग ऐसे हैं जहां अपने आप जल की धारा बरस्ती है तो कुछ का आकार साल दर साल बढ़ता जाता है मंदिर के पुजारी संतोष उर्फ नागा ने कहा कि यह प्राचीन और प्रसिद्ध भूतनात बाबा का मंदिर है जिसकी स्थापना यात्रा के दोरान आए एक संत ने सन 1998 में किये थी इस अद्भुच शिफलिंग का आकार हर समय बढ़ता जा रहा है यहां के स्थानिय लोगों ने ही इस मंदिर को भव्यता प्रदान किया है बूतनात बाबा मंदिर के निर्मान की बात करे तो यहां एक प्राचीन काल में संत आये थे जिन्होंने अपने साथ यात्रा के दोरान एक छोटे शिफलिंग लाये थे जिसको एक स्थान पर रखकर पूजा अर्चना करने लगे संत के जाने के बाद वहां के स्थानिय लोग ने वहां पूजा करना शुरू कर दी यह चोटा सा शिफलिंग धीरे धीरे बढ़ते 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 बढ़े एक आकार का हो गया इस शिफलिंग के प्रती लोगों की आस्था भी बढ़ती गई स्थानिय लोगों की माने तो भूतनात बापा का मंदिर अपने आप में अद्भुत है यहां कई लोगों के साथ कुछ ना कुछ चमतकार हुए हैं हर किसी की बाबा मुरादे पूरी करते हैं इस मंदिर के निर्माण में मुकदमे बाजी वाले लोग का भी काफी योगदान है क्योंकि यहां शीष जुका कर जो भी मुकदमे लड़ने जाता है वह जीत कर आता है तो वह लोग आकर इस मंदिर के निर्माण में सच्चे मन से योगदान देते हैं हर हर मादे मेरा नाम संतो सुर्फ नागा है मैं यहां का पुजारी हूँ और यह सीलिंग अद्भुत है यह बाबा का जो सीलिंग है अद्भुत अपने आप सालों में यह बढ़ता रहता है हम लोग छोटा लाय थे लेकिन आज यह 11 साल में इनका रूप देखिए इनका है और है और आजिवन रहेगा भाई साहब मैं आपके चानल के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि हमारे भूत नाथ बाबा पंदरा साल से यहां स्थापित हैं आस्थाई रूप से इनका पूजा होता था अभी इधर एक जगा लेकिन वहां से इनको हम लोग उठा कर यहां ले अब है लोग कर दोना से उसलिए एंका नाम फोट नात के नाम भूत नाथ करा दे दिया गया चमध्कारी हम अव्यों अभिक्र में हम लोग 30 लेकिन लेकिन कंग में सीव का वास होता है आप यह और किसी को था मеня गम पत्थर में ही बैस होता है कि कह यहां यह कि कि हरिव्याब अक्सरवत्र समाना प्रेम्त प्रगट हो में जी तो अपने मन में जिसको भी आप लेंगे वही आपके पास हाजिर हो जाएंगे पत्थर की सचाई है कि छोटा से यहां पर अलाय थे और इस समय बढ़ते जा रहे हैं इनको उसी से अपना पूजा लोग यहां को प्लोनी का चैबगल के सभी लोग करते हैं क्या मान्यता है क्या कुछ चमतकार तो यहां से बहुत है यह यहीं चमतकार है कि सब यहां से सुखी रहता है जो भी अपना मांग करते हैं पूरा होता है यहां इसकी मान्यता यह है कि यह उन्टानवे में हना कुछ लोग गये थे तिर्थ यात्रा पर वहीं से यह पथर छोटा से लाए थे हाना कोई साधू टाइप के थे उस समय हना आये थे यहां पर वे सोते थे यह सब बिरिच बहुत चोटा था अब तो बिरिच दुवाजारेक में यह सब लगा यह सिर्फ पीपल का बिरिच था चोटा था यह भी कि यह पर आराम करते थे और बाबा को चड़ाते थे सुब यह पर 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 करके मुकदमा लड़ने के लिए शपल होते थे और वही लोग धीरे-धीरे इस मंदीर को विकास करने के लिए आतूरोट है इसलिए कि चमतकार उन्हों को दिखाईए देर लगा यहां से इनका दर्शन करके जाते थे और मुकदमा जीत जाते थे